So guys first of all nursing family परिवार की ओर से आप सभी का इस चैनल पर तहे दिल से हृदय की अनंत गहराइयों से हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज के इस वीडियो में टोटल सिक्स सब टॉपिक पर बात करने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक इस वीडियो का रहेगा बीएससी नर्सिंग टोटल आपके चार वर्षों का कोर्स रहता है, इसमें टोटल आठ सेमेस्टर रहते हैं। सो उसका पूरा सिलेबस इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। सेकंड नंबर पर हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं जो आपके फर्स्ट सेम के सिलेबस में सब्जेक्ट होती है नर्सिंग फाउंडेशन और सेकंड सब्जेक्ट होती है anatomy and physiology and third subject होती है आपके साइकोलॉजी एंड सोशियोलॉजी। सो उसका हम लोग introduction देखने वाले हैं और उसके बाद में जो इंग्लिश बुक्स होती है नर्सिंग में उसको किस प्रकार से रीड करना है, इंग्लिश सेंटेंस को किस प्रकार से रीड करना है उसके बारे में बात करेंगे और फिर medical terminology A to Z medical terminology के बारे में डिस्कशन करेंगे। जो आज के इस वीडियो में मैंने कवर अप की है वो ए से रिलेटेड जितनी भी टर्मिनोलॉजी है वो कवर अप की है। और सिक्स आपके टॉपिक रहेगा डेली यूज सेंटेंस, जो आप डेली लाइफ में सेंटेंस यूज करते हो वो दस सेंटेंस भी हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो गाइज अब तैयार हो जाइए क्योंकि आपका भाई लाया है आपके लिए कोर्स, जिसमें आपके दो कोर्स रहेंगे। सो चलिए कोर्स को रिवील कर देते हैं। आपकी जो खुशी है उसका ठिकाना नहीं रहेगा इस कोर्स के माध्यम से। मेरे तमाम बीएससी नर्सिंग करने वाले सभी भाइयों और बहनों के लिए दो कोर्सेज लाए गए हैं। इसमें सबसे पहले तो बीएससी नर्सिंग के जो मैं आपको कोर्स बताऊंगा जिसमें फर्स्ट सेम का टोटल syllabus पीपीटी के माध्यम से आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये प्रोवाइड किया जाएगा। सो सबसे पहला कोर्स रहेगा मेरे उन तमाम हिंदी मीडियम वाले भाइयों और बहनों के लिए, जिसमें हम लोग आपको हिंदी से इंग्लिश में Transformation करने वाले हैं। इसमें आपको इंग्लिश से डील करने के मेथड सिखाए जाएंगे, इंग्लिश से किस प्रकार से आपको हिंदी से इंग्लिश में किस प्रकार से जाना है उसके method and daily use sentence आपको समझाए जाएंगे, सिखाए जाएंगे। मेडिकल टर्मिनोलॉजी टोटल इस कोर्स में कवर अप करवाने वाला हूँ। नर्सिंग इंग्लिश स्पेलिंग बुक हर क्लास में जैसे ही आपके मेरे क्लास होती थी मैंने तो वो परेशानी झेल ली है, मैं चाहता हूं कि अब आपको वो परेशानी झेलनी ना पड़े। हर क्लास के बाद जो हार्ड स्पेलिंग होती थी वो मैं लिख देता था। आप लोग जानते हैं इंग्लिश जो खेल होता है वो मीनिंग्स का होता है, वो सारी मीनिंग्स फर्स्ट सेमेस्टर में आपको किसी भी प्रकार की मीनिंग्स में अड़चन नहीं आने वाली यदि आपने इन फिफ्टी एट रुपीज़ का कोर्स ले लिया तो। ओनली फॉर फिफ्टी एट रुपीज़ का ये कोर्स होने वाला है। सो इस कोर्स को बाय जरूर करिएगा यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं। इसमें आपको बीएससी नर्सिंग के जो नोट्स हैं वो फ्री में मिलेंगे। आप लोगों को इस पर स्कैन करना है और nine nine two nine zero two seven zero three three पे व्हाट्सएप मैसेज कर देना है। आपको पेड ग्रुप में आपको पेड ग्रुप में ज्वाइन करवा दिया जाएगा। और इस कोर्स में क्या रहेगा, इस कोर्स में ओनली फॉर आपके BSc nursing first year के नोट्स रहेंगे, पीपीटी रहेगी, बुक रहेगी। सो इसको स्कैन करके आपको ओनली थर्टी नाइन रुपये पे करना है। जो मेरे इंग्लिश मीडियम के भाई और बहन है उनको तो आपके बीएससी नर्सिंग की नोट्स और पीपीटी की जरूरत है, सो उनके लिए ओनली थर्टी नाइन रुपये में ऐसा कोर्स आपको यूट्यूब पर कहीं देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों को स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा, ये सारी पीपीटी आपको थर्टी नाइन रुपीज में मिलने वाली है और हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थी ये कोर्स बाय कर लें। सो चलिए गाइज अब मैं वीडियो का पहला सब टॉपिक पर डिस्कशन करने वाला हूं, जो कि है आपका syllabus for BSc nursing eight semester. So course को जरूर बाय करिएगा। आप लोग व्हाट्सएप पर मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, आपको पेड ग्रुप में ज्वाइन करवा दिया जाएगा। साथ ही साथ मैं आपकी काउंसलिंग में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला हूँ। सो सबसे पहले सेमेस्टर का आपका सिलेबस रहने वाला है और ये आपका फर्स्ट ईयर का सिलेबस है जिसमें फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर रहेंगे। दो सेमेस्टर में दोनों में ये आपका एग्जाम होने वाला है सिक्स सिक्स मंथ के बाद में। सबसे पहले सेमेस्टर में सिलेबस रहेगा communicative English, applied anatomy and physiology, third number पर applied psychology and sociology and fourth number पर नर्सिंग फाउंडेशन फर्स्ट रहने वाला है। अगर मैं बात करूं सेकंड सेमेस्टर की, जिसमें अप्लाइड बायोकेमिस्ट्री रहेगी, अप्लाइड न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स रहेगी, नर्सिंग फाउंडेशन सेकंड रहेगी और health informatics and nursing and technology आपका सेकंड सेमेस्टर का सिलेबस रहने वाला है। अगर मैं बात करूं सेकंड ईयर की, यानी कि आपके थर्ड एंड फोर्थ सेम की, सो इसमें आपका जो कि थर्ड सेमेस्टर मेरा अभी चल ही रहा है, इसमें applied microbiology and infection control including safety रहने वाला है, pharma first and patho first रहने वाली है, एडल्ट हेल्थ नर्सिंग जिसे मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग भी कहते हैं, जो फर्स्ट पार्ट इसमें रहेगा और सेकंड पार्ट इसमें रहेगा। इसमें क्या रहेगा, pharma second and patho second, MSN second रहेगी एंड प्रोफेशनल आपके values and ethics including bioethics, ये आपका फोर्थ सेम का सिलेबस रहेगा। अगर मैं बात करूं फाइव सेमेस्टर के सिलेबस की, सो फाइव सेमेस्टर में आपका सिलेबस रहेगा child health nursing first, mental health nursing first, community health nursing first, educational technology and nursing education and आपका नेक्स्ट रहेगा पांचवा जो सब्जेक्ट है वो रहेगा आपका introduction to forensic nursing and Indian law. Six semester की बात कर लेते हैं गाइस, तो सिक्स सेमेस्टर में आपका सिलेबस रहेगा child health nursing second, mental health nursing second और nursing management and leadership and midwifery obstetrics and gynaecology first, ये आपका सिक्स सेमेस्टर का सिलेबस रहने वाला है। चलिए सेवन्थ सेमेस्टर की बात करूं तो इसमें आपका रहेगा community health nursing second, nursing research and statistics, midwifery and obstetrics and gynaecology second part इसमें रहेगा। फर्स्ट पार्ट आपका रहेगा इसका सिक्स्थ सेमेस्टर में। अगर मैं बात करूं एट्थ सेमेस्टर की, तो इसमें आपका इंटर्नशिप होने वाला है। सो ये टोटल आपके एट्थ सेमेस्टर का सिलेबस हो चुका है।
सो गाइस चलिए अब हम लोग वीडियो का नेक्स्ट टॉपिक देखने वाले हैं जिसका नाम है introduction टू नर्सिंग फाउंडेशन। आप लोगों को अभी भी मैं बता चुका हूं कि नर्सिंग फाउंडेशन आपके first sem and second sem का जो सब्जेक्ट है वो रहने वाला है। इसमें हम लोग नर्सिंग के बेसिक रूल देखेंगे, एथिक्स देखेंगे, पेशेंट केयर के बेसिक रूल देखेंगे। सो ये आपका बेस रहने वाला है, आप लोग नर्सिंग में एंटर करने वाले हो। सो ये आपका टोटल बेस रहने वाला है। अगर मैं बात करूँ नर्सिंग फाउंडेशन की, इसके बारे में डेफिनेशन देखेंगे, नर्स की फुल फॉर्म देखेंगे, नर्सिंग होती क्या है इसके बारे में जानेंगे और जो फेमस डेफिनेशन है वर्जीनिया हेंडरसन की उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे डिस्कस करेंगे और उसके बारे में हम लोग एना एंड फिजियो का introduction करने वाले हैं। सो, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका रहता है introduction टू नर्सिंग फाउंडेशन। और जो इसका एग्जाम की अगर मैं बात करूँ तो ये exam first and second sem दोनों का साथ में ही रहने वाला है। 75 का एग्जाम होता है और मैं बता दूं कि नर्सिंग फाउंडेशन का प्रैक्टिकल भी होता है। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कि नर्सिंग वर्ड आया कहाँ से आखिरकार, और ये नर्सिंग वर्ड आया कहाँ से और अब इतना बड़ा हो चुका है कि अब आप लोग इसे करियर के रूप में सेलेक्ट कर रहे हैं और आपने एक प्रोफेशन बना दिया है। So the word nursing is originated from, derived from लैटिन वर्ड। लैटिन वर्ड था एक न्यूट्रिक्स, जिसका मीनिंग होता है टू नरिश। टू नरिश मतलब किसी को पोषण प्रोवाइड करना। सो यहाँ मैं रिलेट कर सकता हूँ किसी को केयर प्रोवाइड करना, किसी की रखवाली करना। सो ये वर्ड आपके डेराइव्ड हुआ है न्यूट्रिक्स से, जो कि एक लैटिन वर्ड था और इसका मीन्स होता है टू नरिश, पोषण प्रोवाइड करना। सो आई होप आप लोगों को ये लाइन समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट लाइन की अगर मैं बात करूँ, nurse is a person who nourishes, foster and protects. So nurse एक ऐसा व्यक्ति होता है या फिर होती है जो आपके लोगों को क्या करता है, नरिश करता है, लोगों को प्रोटेक्ट करता है, लोगों को पोषण प्रोवाइड करता है, लोगों को सुरक्षा देता है। सो वो होता है आपका नर्स। अगर मैं बात करूं थर्ड टॉपिक की, so a person prepare to take care of sick, injured और एज पर्सन। इस लाइन के माध्यम से हम लोगों को पता चलता है कि जो नर्स हैं, वैसे आप लोगों को पता होना चाहिए कि नर्स का क्या काम होता है। नर्स होता है वो प्रिपेयर्ड रहता है। किसके लिए प्रिपेयर्ड रहता है? जो बीमार लोग हैं उनके लिए, जो इंजर्ड लोग हैं उनके लिए, जो एज्ड पर्सन है, जो बूढ़े लोग हैं उनके लिए हमेशा तत्पर रहता है, प्रिपेयर्ड रहता है। सो वो होती है आपके नर्स। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं आपके नर्स की फुल फॉर्म। सो नर्स की फुल फॉर्म क्या है, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ना। सो एन का मीन तो आपका होता है nobility, noble. So nurse noble होनी चाहिए, महान होनी चाहिए, कुलीनता होनी चाहिए, ग्रेटनेस होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं मेरी, मेरे को जो बेटर वर्ड लगता है एन की जगह वो लगता है नॉलेज। सो एक नर्स में नॉलेज होना चाहिए तो तभी वो आपकी नर्स कहलाएगी। सो एन का मतलब नोबल और यहाँ नॉलेज भी ऐड कर सकते हो। यू का मतलब अंडरस्टैंडिंग, एक नर्स में कॉमन अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, समझना जो एक कॉमन होता है वो आपके नर्स में होना चाहिए। सो यू का मीन हो गया आपके अंडरस्टैंडिंग। अगर मैं बात करूं आर की, आर का मतलब एक नर्स है वो रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए। सो आर का मतलब हो गया रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर मैं बात करूं एस की, यहाँ गलती से आर टाइप हो गया, आप लोग एस कर लीजिएगा। सो एस का मतलब होता है सिंपैथी। सिंपैथी किसे कहेंगे? मान लो मेरे साथ कोई गलत घटना घटित हो गई, जो कि अनवांटेड घटना घटित हो गई, सो मेरे को कोई आकर आश्वासन दे कि कुछ नहीं ठीक हो जाएगा, सो वो होती है आपकी नर्स। जब आप पेशेंट की केयर करते हो सो बहुत सारे पेशेंट ऐसे आते हैं जो जिनकी कंडीशन बहुत ख़राब होती है, सो उनको आश्वासन देना है कि हाँ ठीक हो जाएगा। सो इस प्रकार की सिंपैथी जो रखता है वो होती है नर्स। नर्स में नॉलेज होता है, नर्स में अंडरस्टैंडिंग पावर होती है, नर्स रेस्पॉन्सिबल होती है और नर्स में एक सिंपैथी होती है और लास्ट में नर्स एफिशिएंट होती है, नर्स सक्षम होती है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और नर्स की डेफिनेशन देख लेते हैं। सो नर्स की, नर्सिंग की डेफिनेशन आते गए लोग और उन्होंने डेफिनेशन देते रहे। सबसे पहले एक बात तो मैं आपको बताना भूल ही गया, बारह मई को, बारह मई को आपके एक नर्सिंग दिवस मनाया जाता है। आप लोग ये याद रखिएगा, काफ़ी सारे एग्जाम में पूछा भी जाता है, एग्जाम में नहीं पूछा जाए लेकिन आपको पता होना चाहिए। बारह मई को नर्सिंग दिवस के रूप में मनाया जाता है और किसकी याद में मनाया जाता है? सो फ्लोरेंस नाइटिंगेल की याद में ये नर्सिंग दिवस मनाया जाता है और नर्सिंग की देवी उसे ही कहा जाता है फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जीवन परिचय हम लोग एक सेपरेट वीडियो के माध्यम से आपके सामने रखेंगे। बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी रहेगी आपके लिए। कोई व्यक्ति इतना कैसे कर सकता है, मैं तो मतलब आप लोग सपने में भी नहीं सोच सकते जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने किया है, एक अलग प्रोफेशन खड़ा कर दिया। अभी कितने लाखों लोग, करोड़ों लोग नर्सिंग से जुड़े हुए हैं। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग इंस्पायरिंग स्टोरी रहने वाली है, उसको आप लोग जरूर देखिएगा। सो बात कर लेते हैं is science and an art that deals with prevention of disease, care and treatment of the sick and rehabilitation of patient. So सबसे पहले बात कर लेते हैं कि साइंस कैसे है। सो नर्सिंग आपके साइंस इस प्रकार से है, ये knowledge based for care given. तो नर्स होती है वो नॉलेज बेस्ड आपको पेशेंट को केयर प्रोवाइड करती है। सेकेंड आर्ट कैसे, so means skilled application of knowledge to help others. Others की हेल्प करने के लिए उसमें एक कला होनी चाहिए। आप लोग जानते ही हैं हर पेशेंट एक जैसा नहीं होता और हर पेशेंट के साथ डील करने का जो तरीका होता है वो जो बुक में लिखा होता है वो नहीं होता। आपको अलग से आपके अंदर क्या एबिलिटी है, आपके अंदर क्या एफिशिएंट है, ताकि आप पेशेंट की केयर कर सको। सो वो होता है आपका आर्ट। चलिए अब हम लोग नर्सिंग की जो फेमस डेफिनेशन है जो कि आपके वर्जीनिया एंडरसन ने आपको दी है, तो उसको डिस्कशन कर लेते हैं। ये डेफिनेशन आपको रट लेनी है क्योंकि ये डेफिनेशन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके आगे आने वाले जो भी आपकी जानकारी है उसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो इस डेफिनेशन का स्क्रीनशॉट अभी लीजिए और इस डेफिनेशन को रटिए। बाकी चलिए मैं डेफिनेशन का आपका इंट्रो करवाता हूँ। बाकी डेफिनेशन इतनी बहुत ही ईजी लेवल की, आप लोगों को डेफिनेशन देके घबराना नहीं है कि इतनी बड़ी डेफिनेशन कैसे याद रहेगी। सो चलिए मैं डेफिनेशन आप लोगों के सामने रखता हूँ और ये डेफिनेशन पढ़ने के बाद मैं आपको एक कॉमन वाक्य के माध्यम से आपको ये डेफिनेशन समझा दूंगा। सबसे पहले nursing is the unique function of the nurse is to assist the individual sick or well in the performance of those activities contributing to health or its recovery or to peaceful death, death that he would perform unaided if he had necessary knowledge, strength, will or knowledge, and, uh, to do this in such a way as to help him gain independence as rapidly as possible. So definition देख के आपको घबराना नहीं है। डेफिनेशन के क्या रही है, डेफिनेशन के भाव को मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले तो जो नर्सिंग है वो नर्स का यूनिक फंक्शन है। सो ये आपको वर्ड समझ में आ गया। अब मैं आपको जो मेन पॉइंट है वो उस पर लेकर चलता हूँ। सो नर्स अपने सारे नॉलेज, अपनी सारी स्ट्रेंथ, अपनी सारी विल का यूज़ करके, अपनी सारी विल का यूज़ करके हेल्थ और, अम, पेशेंट की हेल्थ और पेशेंट को रिकवर करने में जो योगदान देती हैं, जो कंट्रीब्यूटिंग करती हैं, जो परफॉर्म करती हैं, और सिक और वेल, स्वस्थ और आपके बीमार व्यक्ति को, स्वस्थ और बीमार व्यक्ति को असिस्ट करती हैं, सो उसे ही हम लोग नर्सिंग कहेंगे। एक बार फिर से हो जाए, नर्सिंग आपके नर्स का यूनिक फंक्शन है जो कि आपके किसी भी इंडिविजुअल को जो कि बीमार है और जो कि आपके स्वस्थ हैं उसको क्या करती है, उसमें आपके उसकी हेल्थ में और उसकी रिकवरी में आपके कंट्रीब्यूट करती हैं, परफॉर्म करती हैं, एक्टिविटीज़ करती हैं, अपनी स्ट्रेंथ के आधार पर, अपनी विल के आधार पर, अपने नॉलेज के आधार पर। और यहाँ डेथ क्यों लिखा है, आप लोग डेथ भी समझ रहे होंगे कि यार नर्सिंग में डेथ डेथ थोड़ी करनी पेशेंट की। सो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, नर्सिंग में आप लोगों को जो डेथ पेशेंट होते हैं, डाइंग पेशेंट होते हैं, उसकी भी केयर करनी होती है। सो वो तो आप लोग जैसे जैसे आगे बढ़ोगे उसके बारे में आप लोगों को पता चलेगा। सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस डेफिनेशन को बार बार रटिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आई होगी, और समझ में नहीं आती है ये तो कमेंट करिए। आप लोगों को अगला जब भी वीडियो आएगा, अगला वीडियो तो पेड रहने वाला है, तो उसमें आपको समझा दी जाएगी। अब मैं नेक्स्ट बढ़ता हूँ आपके नेक्स्ट। चलिए अब हम लोग, ये तो हिंदी में मैंने लिखा था कि आपको समझ ना आए तो आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग तो गूगल है अब तो आपको मैं क्या ही बताऊं। चलिए अब हम लोग एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का introduction कर लेते हैं। सो एनाटॉमी में हम लोग डील करते हैं आप लोग, आप लोगों के, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आपको कोई भी ब्रांच दी जाए ना उसकी डेफिनेशन कैसे देनी। डेफिनेशन आप लोग सीधा सीधा ऐसे ही बोलो, एनाटॉमी की दी हुई है, so anatomy is the branch of science that deals with the study of, study of body structure. जो एनाटॉमी होती है वो आपके बॉडी स्ट्रक्चर के साथ डील करती है। मान लो ये हार्ट है, सो इसमें हम लोग हार्ट के चैम्बर के बारे में देखेंगे, आपके सारा कुछ हार्ट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। और फिजियोलॉजी के, फिजियोलॉजी में हम लोग कार्डियक आउटपुट देखेंगे, सर्कुलेटरी सिस्टम को देखेंगे, वो सारा हम लोग फिजियोलॉजी में देखेंगे कि आपका ब्लड किस प्रकार से पंप होता है, ब्लड किस प्रकार से सर्कुलेट होता है, जो जो फंक्शन होते हैं, सो फंक्शन में हम लोग डील करते हैं फिजियोलॉजी में, और जो स्ट्रक्चर होती है उसका हम लोग डील करते हैं एनाटॉमी। आई होप आप लोग एना एंड फिजियो में डिफरेंस समझ पा रहे होंगे। एनाटॉमी तो आपके स्टडी ऑफ बॉडी स्ट्रक्चर और फिजियोलॉजी है आपके study of, uh, science of body function. Physiology की डेफिनेशन हो जाएगी आपको, physiology is the branch of, uh, science and that deals with the study of body function. So प्रत्येक आपके जब आप, um, एना फिजियो पढ़ोगे तो प्रत्येक सिस्टम की जो ग्यारह सिस्टम है उन सारे सिस्टम की आपको अलग से एनाटॉमी भी पढ़ाई जाएगी और अलग से फिजियोलॉजी भी पढ़ाई जाएगी। सो डोंट वरी, आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। बाकी एक दो क्लास जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे पेड ग्रुप के मेंबर्स हैं, उनको मैं बता दूं आपको एक दो क्लास एना एंड फिजियो की भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। बाकी नोट्स के माध्यम से मैंने इतने डिटेल नोट्स प्रोवाइड किए हैं ना, आप लोग पूछो मत, इतने डिटेल्स आपको एम बी बी एस में भी देखने को नहीं मिलते, उतने डिटेल्स नोट्स आपको प्रोवाइड किए गए। अब बात कर लेते हैं how to read English. If you are going to buy BSc nursing books then buy such books whose language is very easy. So जिस बुक्स की लैंग्वेज बहुत ही ईजी लगे ना आपको, वो बुक बाय करनी है। चलिए ये तो बहुत ही कॉमन सा टॉपिक था, अब इसके बारे में मैं क्या ही बताऊं, अभी तो आपके काउंसलिंग शुरू होने वाली है। So how to improve English, English को इम्प्रूव कैसे करना है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी आप लोग फ्री हो, सो फ्री टाइम में क्या करना है, फ्री टाइम में कोई हिंदी मूवियाँ नहीं देखनी, कोई भोजपुरी मूवियाँ नहीं देखनी है, आपको कोई बॉलीवुड टाइप की मूवियाँ नहीं देखनी, आपको देखनी है Hollywood movie, watch movie in English और इमर्स योरसेल्फ। देखिए सबसे पहले तो आप लोग आईने के खड़े सामने होकर, अ, अपने आप में इंग्लिश बोलने का प्रयास करिए, लोगों के साथ या अपने फ्रेंड्स के साथ इंग्लिश में बात करिए ताकि आपकी इंग्लिश मजबूत हो सके। बाकी देखिए बुक्स पढ़ने के लिए तो आपके पास जो नॉलेज होगा ना वही काम आने वाला है। बाकी जितना ज़्यादा आपके पास नॉलेज होगा और जितनी ज़्यादा आप लोगों के स्पेलिंग कवर होगी ना, जितनी ज़्यादा आपको स्पेलिंग आती है ना, उतनी ही ज़्यादा आपकी इंग्लिश डेवलप होगी। सो स्पेलिंग तो मैंने आपके जितनी भी फर्स्ट सेमेस्टर की स्पेलिंग है ना, वो कंपेल करके आप लोगों को प्रोवाइड कर दी है। तो आप लोग किस बात का इंतजार कर रहे हो, अभी जाकर उस कोर्स को तो बाय कर ही लेना, ओनली फॉर फिफ्टी एट रुपीज़ का ही है। Second, start a vocabulary book of useful words, आपको पता ही है। हैव कन्वर्सेशन इन इंग्लिश बता ही दिया मैंने आपको। एंड प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, बहुत ही आपके प्रैक्टिस का ही खेल रहता है। आप लोग कहीं भी चले जाओ, प्रैक्टिस बहुत ही मैटर करता है। सो, चलिए अब आपका वीडियो का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है, जिसमें हम लोग टर्मिनोलॉजी देखने वाले हैं, मेडिकल टर्मिनोलॉजी देखने वाले हैं। ये मेरे उन तमाम हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए, वैसे ये इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए भी हैं। सो इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थी भी ये कोर्स बाय कर सकते हैं। मैं आपको खुली बता देता हूँ कि आपको ये टर्म नहीं आती होगी, क्योंकि अभी तो आप लोग ट्वेल्थ करके आए हो, ये बहुत सारी टर्म ऐसी नई नई टर्म आती है जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। सो सबसे पहली टर्म, इसमें हम लोग ए से रिलेटेड जितनी भी टर्म है वो कवर अप करने वाले हैं। सो सबसे पहला एब्डोमन। एब्डोमन आप लोग जानते ही हैं, ये तो बहुत ही कॉमन सा वर्ड हो गया, लेकिन मैं आपको बताता चलूंगा, जो भी कॉमन वर्ड है वो भी बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे। आप लोग बेसिक से शुरू कर रहे हो ना। The tummy area from the lower ribs to the pelvis. सबसे पहले एब्डोमेन का मैं सिंपल मीन बता दूं तो पेट, पेल्विस से या फिर आपके लोअर लिप से जो नीचे वाला हिस्सा है टमी एरिया, उसे एब्डोमेन कहेंगे। नेक्स्ट आपका आता है एबॉर्शन। एबॉर्शन आपने कहाँ देखा होगा लास्ट बार, मैं आपको बता दूं, जो आपने रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर पढ़ा था, फोर्थ चैप्टर था एनसीईआरटी का, ट्वेल्थ का जनन स्वास्थ्य, उसमें आपका वर्ड आया था एक एबॉर्शन। सो एबॉर्शन का मीनिंग होता है ending a pregnancy. So pregnancy को एंड करना, जो अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाती है, जो गलती से प्रेगनेंसी हो जाती है, उसको एंड करना। किस प्रकार से एंड करते हैं, या तो मेडिसिन देके या फिर सर्जिकल प्रोसेस के through. So ending a pregnancy using either medicine और एन ऑपरेशन। ऑपरेशन भाई साहब इसका बहुत ही खतरनाक तरीके से होता है, आप लोग वीडियो देख लेना, बहुत ही खतरनाक भयावह तरीके से होता है। बच्चे को मारा जाता है, उसके हाथ तोड़े जाते हैं, उसकी खोपड़ी तोड़ी जाती है, फिर बच्चे के एक एक अंग को अलग करके बाहर निकाल दिया जाता है, उसे हम एबॉर्शन कहते हैं। नेक्स्ट आपके नर्सिंग में बहुत ही ज़्यादा वर्ड यूज होता है, वो होता है आपका एक्यूट। एक्यूट का मीन्स हो गया सडन। एक होता है क्रोनिक और एक होता है एक्यूट। एक्यूट का वर्ड यूज होता है कम समय के लिए और क्रोनिक का आपके मीन होता है ज़्यादा समय के लिए। सो ये तो वर्ड आप लोगों को आना ही चाहिए। एक्यूट मतलब कम समय के लिए यूज होता है, सडन सडन। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं एडिनोमायोसिस। सो ये क्या आपकी टर्म है, endometrio, endometriosis in the muscle wall of the uterus. So uterus में ये आपका यूटेरस है, ये आपकी एंडोमेट्रियम लेयर है, इसमें अर्बुद बन जाता है, इसमें ट्यूमर बन जाता है, इसमें गांठ टाइप बन जाती है, इसकी मसल बाहर आ जाती है। इस कंडीशन में ये बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन होती है, इसमें यूटेरस को बाहर निकालना पड़ता है, इसका कोई इलाज नहीं है, यूटेरस को ही बाहर निकालना पड़ता है और एक प्रोसीजर के थ्रू बाहर निकालते हैं और उस प्रोसीजर का नाम आप लोगों को कमेंट में लिखना है। आप लोगों ने पढ़ाई है वासेक्टोमी क्या होती है, ट्यूबेक्टोमी क्या होती है। सो आप लोगों को यूटेरस को बाहर निकालने की प्रक्रिया क्या कहेंगे, इसको आप लोगों को कमेंट में बताना है। देखता हूँ कितने लोग बता पाते हैं।
नेक्स्ट आपका आ जाता है, नेक्स्ट टर्म है आपकी अधेशंस। सो एक और बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इससे मेरे को एक और बात आ गया। जब भी आप मेडिकल में जाओगे, मेडिकल फील्ड में, अधेसिव टेप जो आपके नॉर्मल घरों में यूज़ होती है, टेप गटी जिसे आप लोग कहते हैं, जो चिपकाने के काम आती है, उसे हम टेप गटी कहते हैं। लेकिन अब आप मेडिकल टर्म में तो उसे हम क्या कहेंगे, अधेसिव टेप कहेंगे, एडिसिव टेप। सो आप लोग जानते ही हैं। अब मैं एडिशंस की बात करूँ, तो scars that connect two or more body structure, तो दो से ज़्यादा बॉडी स्ट्रक्चर को जोड़ने वाले स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहेंगे, एडिशंस। अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट, जो आपके फाइव टर्मिनोलॉजी फाइव हो गई, अब और पांच टर्मिनोलॉजी और देख लेते हैं। सो सबसे पहले इसमें टर्मिनोलॉजी आती है एनेस्थीसिया। सो एनेस्थीसिया क्या होते हैं, जनरल मीनिंग में बताऊँ, सो बेहोशी, a medical way of relieving pain. So बेहोश हो गए तो पेन तो आप लोगों को पता ही है, फील होगा ही नहीं। एनाफाइलेक्सिस और एक होता है आपका प्रोफाइलेक्सिस। प्रोफाइलेक्सिस एनाफाइलेक्सिस क्या होता है, anaphylaxis is a severe and potentially life threatening allergic reaction that needs immediate treatment. So anaphylaxis आपके इमरजेंसी कंडीशन होती है जिसमें पेशेंट को इमीडिएट ट्रीटमेंट की नीड रहती है। सो ये आपका एनाफाइलेक्सिस हो गया। अगर मैं बात करूं एंटीनेटल, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको तो आप लोगों को याद रखना ही है। एंटीनेटल या फिर इसे प्रीनेटल भी कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा बार वर्ड यूज होगा। आप लोग नर्सिंग करने आए हो, इसमें introduction से लेकर साइकोलॉजी में भी यूज होगा, आपके नर्सिंग फाउंडेशन में भी यूज होगा, एनाटॉमी में भी यूज होगा। सो एंटीनेटल वर्ड का मीन्स होगा होता है बिफोर बर्थ, प्रसव पूर्व, बर्थ से पहले। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट टर्म देख लेते हैं, एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स भाई साहब ये वर्ड तो आपके इतनी बार यूज होगा, ये वर्ड सुनकर आप लोग पक्का बोर हो जाओगे आगे नर्सिंग में। सो ये वर्ड का मीनिंग होता है medicine to fight an infection caused by bacteria. जो इन्फेक्शन बैक्टीरिया के द्वारा कोज किया जाता है उन इन्फेक्शन को जो ये उन इन्फेक्शन को किल करती हैं। सो उन इन्फेक्शन से लड़ने की जो मेडिसिन होती है उसे हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। इसे हम एंटी इन्फ्लामेटरी भी कह सकते हैं। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं एनस। एनस तो आप लोग जानते ही है, the opening of the rectum to the outside of the body. चलिए अब आपका जो वीडियो का एक और इम्पोर्टेंट पार्ट आ जाता है वो है daily use sentence. Daily use sentence में सबसे पहला सेंटेंस आता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो का पार्ट है ये भी। इसमें मेरा क्या कसूर है, इसमें मेरा क्या कसूर है, जल्दी करो, मेरे साथ चलो, इशारा मत करो। आप लोग पहले तो एक कॉपी पे ये आंसर लिख दीजिएगा, या फिर ऐसा करिए आप लोग कमेंट में ये सारे आंसर लिख के बताइए कि आप लोगों को पहले कितने आते थे। चलिए पहले का मैं आंसर बताता हूँ, इसमें मेरा क्या कसूर है। तो इसको अगर मैं इंग्लिश में कन्वर्ट करूँ तो इसका हो जाएगा what is my fault, what is my fault, what is my fault in it, इसमें मेरा क्या कसूर है। अब मैं बात करूँ जल्दी करो, जल्दी करो का मीन क्या हो गया आपका इंग्लिश में, इंग्लिश में इसे जल्दी करो को क्या कहेंगे, ये तो आपको आता ही होगा, हरी अप।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ मेरे साथ चलो, इसे हम कहेंगे come with me, come with me. इशारा मत करो, इशारा मत करो, इसे हम क्या कहेंगे डोंट जेस्चर। ये तो आपको आता ही होगा, जो फ़ोन का यूज़ करते हैं ना, जिसे फ़ोन की सेटिंग अच्छे से करना आता है उसको आता होगा जेस्चर एंड पोस्चर करके ऑप्शन आता है। सो इशारा मत करो, इसको हम क्या कहेंगे डोंट जेस्चर। चलिए हम लोग नेक्स्ट बात कर लेते हैं। सो अब आपकी नेक्स्ट जो डेली यूज मीनिंग्स आती हैं उसमें है तुम डरपोक हो। ये मीनिंग्स एक तो मैंने आपको पूछा था यूटेरस वाला क्वेश्चन और एक तुम डरपोक हो, ये दोनों कमेंट में अभी लिख दो, आप लोगों को कमेंट का रिप्लाई किया जाएगा और आप लोगों को दस रुपये का एक्स्ट्रा डिस्काउंट होगा यदि आपने इसका आंसर कर दिया तो। एक बात बोलूं, एक बात बोलूं, इसका आपके हो जाता है do I say one thing, do I say one thing. So ये होता है एक बात बोलूं, आप लोग जनरल यूज़ करते हो, मैं भी यूज़ अभी आपको करके दिखाता हूँ इसका। एक बात बोलूँ, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एक बात बोलूँ, आप लोग मेरे कोर्स को बाय कर दो। एक बात बोलूँ, एक बात बोलूँ, यूज़ होता है ना। मैं पक्का आऊँगा, मैं पक्का आऊँगा, मैं अगले वीडियो लेकर पक्का आऊँगा, मैं अगले, अ, वीडियो लेकर पक्का आऊँगा, काउंसलिंग पर वीडियो लेकर आऊँगा। I will come for sure, I will come, I will, I will come for sure. और मैं नेक्स्ट बात करूँ और लास्ट है आपका, मैं ज़ुबान का पक्का हूँ और मैंने जो वादा किया है वो मैं निभाऊंगा। सो मैं ज़ुबान का बहुत पक्का हूँ मेरे दोस्तों। I am a person of words, I am a person of words, I am a person of words. उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। इसे बड़ी मेहनत से बनाया गया है आप लोगों के लिए। सो इस वीडियो को अपना भरपूर प्यार दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके पेड कोर्स में। So guys thanks for watching, please do the subscribe button, press the bell icon for the notifications. Thank you.